नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. साल का अंतिम सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है 4 दिसंबर 2021। हालांकि ये 2021 का दूसरा सूर्य ग्रहण है और हिंदू पंचांग के अनुसार 4 दिसंबर को मार्गशीर्ष महीने की कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि है। तो साल का ये आखिरी सूर्य ग्रहण 4 दिसंबर को सुबह दस बजकर उनसठ मिनट पर शुरू होगा और दोपहर तीन बजकर सात मिनट पर समाप्त होगा। अब ये 4 दिसंबर 2021 को लगने वाला सूर्य ग्रहण में सूतक काल मान्य नहीं होगा और यह सूर्य ग्रहण उपछाया ग्रहण होगा। अगर हम ज्योतिष की माने तो पूर्ण ग्रहण होने पर ही सूतक काल मान्य होता है। आंशिक या उपछाया होने पर सूतक नियम पालन नहीं किए जाते। तो साल का आखिरी सूर्य ग्रहण अंटार्कटिका, दक्षिण अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण अमेरिका में दिखाई देगा। हालांकि भारत में यह ग्रहण नहीं दिखेगा। लेकिन चूंकि सूर्य ग्रहण के दौरान किसी सुनसान जगह से बिल्कुल भी ना गुजरें, क्योंकि इस समय नकारात्मक शक्तियां ज़्यादा प्रभावशाली हो जाती है और सूर्य ग्रहण का सूतक काल प्रारंभ होने के बाद आपको भूल कर भी कुछ नहीं खाना चाहिए। तो सूर्य ग्रहण को खुली आंखों से मत देखिए, आंखें खराब हो सकती हैं और सूर्य ग्रहण के समान भगवान की मूर्ति को स्पर्श ना करें। मान्यता है ऐसा करने से मूर्तियां दूषित हो जाती हैं। सूर्य ग्रहण के समय गर्भवती महिलाओं को खाना बनाने से बचना चाहिए, सुई धागा का प्रयोग नहीं करना चाहिए और सूर्य ग्रहण के समय पत्ते तोड़ना, तिनके तोड़ना, खुले आसमान के नीचे आना भी आपको मना है। कैंची, चाकू, छुरी, कैंची जितनी भी काटने, छींटने, सिलने की चीज़ें हैं, ताला चाबी हैं, यूज ना करें। एक पानी वाला नारियल गोद में लेकर बैठें, भगवान का मंत्र जप करें। आइए जानते हैं तमाम राशियों पर इस ग्रहण का क्या प्रभाव पड़ने वाला है। लेकिन उसके पहले ये जान लें कि साल का जो ये दूसरा सूर्य ग्रहण है ये वृश्चिक राशि और अनुराधा नक्षत्र, ज्येष्ठा नक्षत्र पर ज़्यादा रहेगा। यानी जिस व्यक्ति की राशि वृश्चिक है, जिसका जन्म अनुराधा नक्षत्र या ज्येष्ठा नक्षत्र में हुआ है, अगले पंद्रह दिनों तक आपको बहुत संभल के रहना है, खासकर अपनी वाणी पर कंट्रोल रखना है, कर्ज देने लेने से बचना है, वरना आप फंस जाइएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले मेष राशि। मेष राशि वालों, आपके लिए ये ग्रहण बहुत अच्छा नहीं दिखता, क्योंकि ग्रहण का प्रभाव चूंकि अगले पंद्रह दिन तक रहेगा और आपके लिए ग्रहण अच्छा नहीं है।
ग्रहण के बाद आपका स्वास्थ्य में गिरावट आ सकती है, जैसे कि आपको चोट चपेट ना लग जाए, दुर्घटना ना हो जाए, इसलिए आपको संभल के रहने की आवश्यकता होगी। जहाँ तक संभव हो ग्रहण के समय आप नमः शिवाय का खूब जप कीजिए। और दूसरी बात, आप जहाँ तक ज़रूरी हो हनुमान चालीसा पढ़कर ही अगर आप घर से कहीं जाते भी हैं तो निकलिए। और धन के मामलों में सावधान रहें, किसी पर भरोसा ना करें, धोखा हो सकता है। वृषभ राशि, थोड़ा सा मानसिक तनाव बढ़ेगा। अगले पंद्रह दिनों तक ग्रहण का प्रभाव है और आपका तनाव यानी टेंशन बढ़ सकता है। काम करने की जो क्षमता है ना, वो थोड़ी कमेगी। अब ये ग्रहण आपके लिए उतना अच्छा नहीं है। अगर आप राजनीति से जुड़े हैं, सामाजिक क्षेत्र से जुड़े हैं तो मान प्रतिष्ठा तो बढ़ेगा, व्यापारी हैं तो नए अनुबंध होंगे, लेकिन आपको तनाव है। मिथुन राशि, आपके ऊपर चल रहा है ढैया और ये जो ग्रहण है अगले पंद्रह दिन तक आप जो भी लक्ष्य की ओर बढ़ रहे हैं मुश्किलें आएंगी, लेकिन तमाम हालातों से आपको उबना नहीं है, धैर्य रखना है। लेकिन एक अच्छी बात यह है कि यह ग्रहण आपके लिए विवादों से आपको छुटकारा दिलाएगा, मनोकामनाओं को पूर्ण करवाएगा, पर फिर भी धैर्य की आवश्यकता होगी। कर्क राशि, आपके लिए ये ग्रहण कहता है कि अगले पंद्रह दिन तक किसी से भी विवाद ना करें और जीवन साथी के स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखें, क्योंकि ये ग्रहण आपके लिए उतना अच्छा नहीं है। मित्रों से बेवजह विवाद हो सकते हैं, संतान की तरफ से छोटे मोटे तनाव दिखते हैं, इनसे आपको बाहर निकलना होगा। तो संतान का ध्यान रखें, संतान से तनाव करने से बचें और बेवजह किसी से भी ना उलझें, खासकर मित्र हैं, अपने हैं, करीबी हैं, उनसे। संभव हो तो ग्रहण के समय नमः शिवाय का खूब जप करें। सिंह राशि, ग्रहण आपके लिए छप्पर फाड़ सफलता है। भले आपकी राशि के स्वामी को ग्रहण लगा है, पर यह आपके लिए उत्तम वक्त है, शुभ वक्त है, क्योंकि इस ग्रहण का शुभ प्रभाव के कारण धन भी आएगा, भूमि भवन से जुड़ी समस्या का समाधान भी होगा और जीवन में खुशियां भी बरसेगी। लेकिन सलाह लेकर कार्य कीजिएगा और निर्णय कहीं गलत ना हो जाए, इसलिए सोच समझ कर ही आगे बढ़ना है। तैस में आकर कुछ भी ना करें। कन्या राशि, धन खर्चा होगा। अगले पंद्रह दिन तक धन के मामलों में किसी पर भरोसा ना करें, बेवजह शॉपिंग करने से बचें और व्यय यानी खर्च ही परेशान करेगा। हालांकि जीवन साथी के स्वास्थ्य का भी थोड़ा सा ख्याल रखना तो बनता है, क्योंकि उनके स्वास्थ्य पर थोड़ा सा नेगेटिव प्रभाव है। सूर्य ग्रहण के प्रभाव के कारण हालांकि आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, पराक्रम बढ़ेगा, मित्रों का सहयोग मिलेगा, लेकिन रिश्तों को संभालें, ये आवश्यक है। तुला राशि, तुला वालों, आपके लिए ग्रहण बहुत अच्छा नहीं दिखता, लेकिन वाणी पर कंट्रोल भी रखना है और वाद विवाद किसी से भी मत कीजिएगा, चाहे कुछ भी हो जाए। अपने स्वास्थ्य का, वाणी का ध्यान रखें, वाद विवाद से बचें और व्यापारी हैं तो बहुत सावधानी से आगे बढ़ें। किसी पर भी ज़रूरत से ज़्यादा भरोसा करना आपके लिए बड़ी परेशानी का कारण होगा और कहीं भी पैसे इन्वेस्ट करना चाहते हैं, खासकर बड़ी रकम, तो सोच समझ कर कीजिएगा। वृश्चिक राशि, देखिए ग्रहण का प्रभाव चूंकि अगले पंद्रह दिन तक रहेगा तो धन बचत करने का प्रयास कीजिए और ज़रूरत से ज़्यादा तनाव मत लीजिए, क्योंकि जो होना है वो तो होगा, तनाव लेकर आप सही निर्णय नहीं ले पाएंगे, तो ध्यान रखें। सूर्य ग्रहण चूंकि वृश्चिक राशि में लग रहा है तो मन अशांत है और इसमें कार्य क्षेत्र में थोड़ी असुविधा भी दिखती है, तो आपको बहुत संभल कर आगे बढ़ना है। इस ग्रहण के प्रभाव के कारण जो तनाव है उस पर आपको बहुत काम करना होगा, क्योंकि जितना ज़्यादा हो नमः शिवाय का ग्रहण के समय जब कीजिएगा तो राहत मिलेगी। गायत्री मंत्र पढ़ सकते हैं। जो धनु वाले हैं आपके लिए ग्रहण खर्चा करवाएगा, क्योंकि देखिएगा अगले पंद्रह दिन तक खूब खर्चे होंगे, भाग दौड़ है। हालांकि लंबी दूरी की यात्रा के भी योग बने हुए हैं, लेकिन आपको खर्च से जरा बचना है, गलत संगति से बाहर निकलना है, गलत आदतों से दूर रहना है, नहीं तो बेवजह हानि होगा। तो धन का खर्चा से बचना है और गलत लोग से दूर रहें, गलत चीज़ों की तरफ मत झुकिए, वरना आप फंस जाइएगा। मकर राशि, आपके लिए ये ग्रहण ढेर सारी चुनौतियां लाएगा। आप व्यापारी हैं, आप जॉब करते हैं, आपके लिए चुनौतियां यहाँ भर भर कर है, तो चुनौतियां से बाहर निकलें। लेकिन दूसरी तरफ उन्नति भी कराएगा व्यापार में, और जॉब करते हैं तो पदोन्नति भी देगा, यानी ये ग्रहण आपको लाभ भी देगा और थोड़ा सा परेशानियां भी देगा। तो आप यहाँ पर देखिए, ग्रहण के वक्त निगेटिव प्रभाव से बचने के लिए खूब नमः शिवाय का जप करें। आप चाहें तो शनिदेव के मंत्र का भी जप कर सकते हैं। कुंभ राशि, आपके लिए ग्रहण अच्छा है, समाज में मान प्रतिष्ठा के साथ धन भी दे रहा है, यानी समाज में आपका सम्मान बढ़ेगा, भूमि भवन से जुड़ी समस्याओं का समाधान होगा और ये ग्रहण आपके अहंकार और क्रोध दोनों को बढ़ा रहा है। तो आपको अहंकार से, क्रोध से बचना है, वरना आपके बने बनाए कार्य बिगड़ जाएंगे, तो सावधान रहिएगा। मीन राशि, आपके लिए भी ग्रहण ठीक है पर बहुत अच्छा नहीं है, क्योंकि आप जो भी काम करेंगे ना, कार्य समय पे पूरा करने में दिक्कत आएगी। आलस्य से बढ़ा हुआ है, आलस्य से बाहर निकले। और सूर्य ग्रहण का प्रभाव चूंकि अशुभ है तो थोड़ा सा धर्म की तरफ झुकिए। नौकरी में स्थानांतरण के योग है, पिता से बेवजह विवाद ना करें, सतर्क रहें और जितना ज़्यादा हो ग्रहण के समय नमः शिवाय का जप करें और ग्रहण के बाद नहाकर शिवजी को एक लोटा जल जरूर अर्पित करें, तभी कल्याण होगा। टेंशन ज़्यादा है, गायत्री मंत्र पढ़ें। हम आपसे विदा लेते हैं।
लेकिन जो गर्भवती महिलाएं हैं वो बहुत सावधान रहेंगी और साथ ही साथ आपको कुछ नियमों का पालन भी करना चाहिए, जैसे कि ग्रहण के वक्त खूब नमः शिवाय का जप करें या फिर आपने गुरु दीक्षा ली है तो उन्हीं का मंत्र का जप करें। गर्भवती महिलाओं को इस समय ना तो खुले आसमान के नीचे जाना चाहिए और ना ही कोई पत्ता या तिनका या कुछ भी तोड़ना चाहिए, कुछ भी नहीं तोड़ना आपको। और इसके साथ ही आप सुई धागा का प्रयोग ना करें, ताला चाबी खोलने का बंद करने का भी कोशिश ना करें। कैंची, चाकू, छुरी यानी जितने भी धारदार हथियार है सबको पहले से ही छिपा कर रख लीजिएगा और शांत होकर रहिएगा, सोइएगा मत। धन्यवाद।